लोक्षवाच चुनौग प्रणामों को लेकर के लगाता सवाल उठ रहे हैं इन प्रणामों की समिक्षा कर रहे हैं प्रफूसर जग्दीशो चत्रवेदी आईए सुनते और आस्टर्च की बात है कि लोक्षवाच जो रवईया है और रुख है वो उनको संधिये के दाएरे में फड़ा करते हैं और उसकी मदगर्णा निस्वक्ष हो और प्रणाम निस्वक्ष धंग से पेश किये जाएं इरेक्षिन की सबसे अच्छा होता वो न बोलते हैं उन्होंने बोल के इलेक्σιं कामिशनर के पत की गर्मा को कम किया है बस इतना हिट केम पेन चल रहा है और फार्ट पर्टी के एट केम पेन चल ला? मैंने एक वीडियो भी किया था इलेक्शन कमिशनर रोका नहीं उसको इलेक्शन कमिशनर ने आज कल दो दिन में जवाब भी नहीं दिया उन प्रश्चनों का कि मैं बहुत साफ हूं इस मामले में कि इलेक्शन कमिशनर अपनी संबैधानिक जिम्मेदारी निवाएं और स्वतंत्र और निश्वक्ष चुनाव परणाम दें में और एक और मांग कर रहा हूं मैं यह जो सुप्रेम कोर्ट ने जो और दिया था जिसके तहट किसी भी कंडियेट को अपने ऐसा है कि कोई कंडियेट ले नहीं सकता उसे तो उसका खर्चा दस करूर रुपया आएगा दस करूर रुपया तो टेंडियेट ने इलेक्शन अपने कदमों से इलेक्शन को और उसके परणामों को संदे के दाइरी में ला रहा है और जो उन्हें कि अधिश्यारी किया है आज कि चार दिन पहले भी करते हैं पंदर दिन पहले करते हैं पोर्ट में जाते लोग यह चला की जिस देंगे तो उसके लिए एक कैंडियेट दस करूर रुपया देगा जिस कैंडियेट ने मुस्किल से पांच लाफ रुपय खर्च नहीं किये अग से सुप्रिम कोड के जज्जमेंट को पंक्चा करने में लगा हुआ है यह हमारी सुप्रिम कोड से भी है ताहां के बाद जंतंत्र की लड़ाई तेज होगी कोई भी कंडिडेट अपने पोलिंग के काउंटिंग के बैलेट पेपर्स के डिचेल्स हासिल करने के लिए दस करूर रुपया देगा तब उसे डिचेल्स मिलेंगे गजब यानि आप पूरे election का जो खर्टा है वह थे इंडेट से लेना चाहते है आप जो मांगे का ये खर्टा किया है हिंदुस्तान की जंता ने इffentlich consistency में जो खर्चा आएगा वह पूरा पूरा खर्टा थे इंडेट से लेना चाहाएगा इस माले पर कि सुप्रेंग कोट के और को पूर्ट को एलेक्शन कमिशन ने भौत रहा बना दिया और इसे दूर्स्त किया जाना चाहिए और जो तमाम यूट्टीवर्श हैं उनको भी इस पर ध्यान देना चाहिए जो एक्षें कमिशन ने जो इस तरह का ओर दिया यह हिंदुस्तान के लोक्तंत्र की आरपार की लडाई है अगर कल निस्पक्ष परणाम नहीं आते हैं तो जंदा को सड़कों पर उतरना होगा नरेंद मोदी का जो रुख है और नरेंद मोदी के सासथ पूरी मसिंडरी का जो रुख है उससे पुछ हिए अजीब सी परिशानी हो रही है किसी की भी सरकार बने स्वाल सरकार का नहीं है कि सवाल हिंदुस्तान की जंता का है कि जो भी सरकार बने उसकी पहली जिम्मेदारी बनती है कि वह तत्काल कि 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 सानों ने अपना अंदोरन बापस नहीं लिया है अभी भी सिंदू बॉटर को बैठे हुए कि मुदी की सरकार आए चाहे वो इंडिया गटवन्दन की सरकार आए और ये जो नया नागरिक्ता गानौन जो के पूरी तरह से मुस्लिम गुरुदी कानौन है धर्म के अधार पर इसमें नागरिक्ता की पर्वाशा दी गई है इसे चेंज किया जाना चाहिंए आप लोगों की नागरिता धर्म के अधार पर तैक करेंगो और यह इलेक्षन की मेंडेट के साथ जाएगी यह चीज कि नहीं हमारे तो इलेक्षन नहीं इलेक्षन नहीं इस बात इंडॉर्स नहीं किया आपकी आपने जवर्सी लोगों के उपर थोपा है इसे आपने लोगों की राये नहीं मानी तो जनतंत्र के सामने तीन चुनोतियां पहली चुनोतियां कि इलेक्षन के परणाम मिस्वक्ष आएं और ना आएं तो जनता उसका हर इस तरह पर पत्वात करें नमबर दो जो भी सरकार बनने तो सरकार नहीं बननी चाहिए सुप्रेम कोट तमाम आरोपों की जांच करें और यह मैं बत साफ कहने चाहता हूं इश्वर न करे के कोई आरोप लगे मैं बिश्वास करके चलना हो कि परणाम निस्वक्ष आएंगे लेगे लिगन अगर परणाम निस्वक्ष नहीं आते इलेक्षन कमिशन की जो दो इलक्षिन के जस्ट पहले हुई है वो संदेह खड़े कर रही है और इलक्षिन कमिशनर की जो भाषा है और जो तेवर है इलक्षिन कमिशनर को यह तरह की भाषा और तेवर में बात नहीं रखनी चाहिए कि चार जून के बाद किसानों की समश्या सबसे बर्मुद्दा है हिंदुस्तान था क्योंकि किसान 65% से अधिक आबादी को रिप्रजेंट करते हैं और हिंदुस्तान के जो नौजवान है उनमें से 85% से अधिक नौजवान बेरोजगार हो चुके हैं कि इनकी बेरोजगारी का मसला सबसे बड़ा मसला है लिए नई सरकार बने तब को पर ऐठ है चैसे सरकार मने सरकार को मजबूर करो कि वह बेरोजगारी के लिए आर्थिक निग्यों के रिवाइबल के लिए और्फियों इसकी तत्काल घोश्रा करें कि बेरोजगारों को तत्काल नौकरी दीजा और जब तक नौकरी न मिले उनको मिनिमम आर्थिक साहता प्रदान की जिससे कि वे अपना जीवन यापन कर सकें लोगतंत रहे यह ब्यापारी अपने मुँपर ताला लगा के बैठे हुए अधिकतर ब्यापारी बीजेपी कर रहे हैं चाहते कोई संकट से निकाले जो कि जीएश्टी के चंगुल में उनको जकर दिया गया है कि जीएश्टी को लेकर जितनी भी शिकायते हैं व्यापारिक समधाय की उस शिकायतों को पत्काल एड्रेस किया जाए और रिजॉल्प किया जाए बिदिने मंत कि अधिता व्यापारियों को सोचना चाहिए तो तुकाने बंद करें ब्यांदोलन करें नरेद मोदी के पास में जो सौधिन का ब्लूप्रिंट है उस ब्लूप्रिंट में जीएश्टी की जो जकलवंदी में ब्यापारी तला पड़ा हुआ है इसको लेकर कोई शब्द नहीं है इकोनोमी को कैसे रिवाइट याया है बेरोजगारों को कैसे नौकरी दी जाए इसका ना कोई सपना नहीं है कोई ब्लूप्रिंट नहीं है इसक इलेक्सन में नरेद मोदी नक कोई ब्लूप्रिंट दियाई नहीं है तो अगर सही इंतियार करें हिंदुस्तान के नौजवान बेरोजगारी के लिए कि अब रोजगारी से उत्पर में समस्चाहों से बेहत परेशान है कि नरेंद मोधी जो सपना हमारे बीच में पेश कर चुके हैं जो के बहुत चिंता की चीज़े वे चाहते हैं डब्लप्मेंट विदाव एम्प्लॉइमेंट बिना किसी रोजगार के मुझे ऐसा डब्लप्मेंट नहीं चाहिए जिसमें के बेरोजगारी बेशमार रोहो मुझे ऐसी अर्चवस्ता नहीं चाहिए देश के लिए और इससे इन सबसे बड़ी चीज जो कि चार जून के परणा के बाद दिखाई देनी चाहिए जो भी सरकार आये किंद्र में उसकी जिम्मेदारी है कि जन्ता के अंदर से लोककंत्र की रक्षा का भाव पैदा करें लोककंत्र की रक्षा करना जन्ता की जिम्मेदारी है और जन्ता के अंदर बैठाया गया जो भाई है उसे निकाले और इसके लिए एक सबसे सफ़ा कदम पहला कदम यह होगा कि जो राइजनितिक बंदी है राइजनितिक कहधी है उनको तक्काल छोड़ा जा और यू एपिय में जो बंदी है उनको तक्काल छोड़ा जा और जो जूटे मुकमे लगाएगे हैं वो तुरंथ हटाए जाएं ये कैसे हो सकता है कि जो कहदी हैं उनको बंद रखेंगे राजनितिक केदियों को बंद रखेंगे नहीं सभी राजनितिक केस उन तमाम लोगों के खिलाब में जो केस जिन्होंने कभी जिवन में अपराद नहीं के जिनके उपर केस लगाएगे वे सभी केस तुरंथ वापस लिए जाएं ये नई सरकार से हमारी मांग है और मीडिया में और सामानी जीवन में और सुसल मीडिया में इंटरनेट पर अव्यक्ति की आजादी पूरी तरह से नए सरे स्थाफित की जाएं भारत सरकार जो 43,000 से अधिक जो यूरल दिये हैं जिनके उपर पावंदी लगाने की उनका तरह तरह से बंधल लगाने की जो उन्होंने स्थार से की हैं वे पुरंथ बापस लीजाएं लोक कंजनी झाएइं इसी को ह். और आर्थिक अधिकारों को चीना हैं हितों के और आर्थिक पक्ष्ट आवंटण को लेकर वो शिफार से इन टोटो लागु की जानी चाहिए और राज्यों की स्वाहथता और राज्यों के काम में राज्यपाल के हस्ता दूए सरकारे चल रही है वेपक्ष कि उनको सढ़कोपर उतरना चाहिए जनता के ये जीवन में सुविधाएं कम आई हैं और विभिन में रूपों में अन्य किस्म के सेज और उनके जरीए टेक्स वसूली चलिए आई है जो नौक्री पेशा लोग ये विभिन किस्म के सेज और विभिन किस्म पे जो एंट्री करता ही टेक्स वसूली ये जो विभिन किस्म के विभिन रंगार पेशा वसूल कर रही है और कोई सुझा नहीं देती है ऐसे और आखरी चीज़ और भाते मात मों चीज़ कि जो भी सरकार आए और ना आए तो यह बेपक्ष करें अगर इंडिया बेपक्ष में रहता है तो वो संगर्स करें और जो सरकार में रहते हैं वे कि इसको कुछ ने कि सिख्षा और स्वास्ति जो संस्थाएं हैं हिंदुस्तान की निशनलाइशन किया जाना चाहिए और यह सिख्षा और स्वास्त का जो निजिकरन हुआ है बढ़े प्रमाने पर लूट हो रही है प्राइमरी से लेकर एमे तक तमाम किसम के प्रॉफेशनल क कोर्स में एक समाने में द्यार थी कि लाखो लाख करो लाखो लाख रुपे की फीज जाती है इस यह लूप तत्काल बंद होनी चाहिए नॉमिनल फीज ली जाएगी नेशलाइशन और नॉमिनल फीज और जो भी सुविदाएं हैं उनका शिक्षा और स्वास्त का राश्टी करण एक बहुत बड़ा मुद्दा है क्योंकि हिंदुस्तान की जंता के पास में अपने बच्चे पढ़ाने के लिए पैसे नहीं है जो पैसे लिए जा रहे हैं अनाफ सरा पैसे लिए जा रहे हैं और आखरी चीश इस पूरे प्रसंग में यह चार जूंके बाद की लड़ाई का बात मामदा है जिन लोगों ने एयरपोर्ट पर एक इंट नहीं लगाई कोई पैसा निवेश नहीं किया जिन लोगों ने कोई पैसा रिल्वेस्टेशन पर निवेश नहीं किया उनको आपने रिल्वेस्टेशन और एयरपोर्ट और पोर्ट दे दिये यह पोर्ट और एयरपोर्ट और र सारे के सारे पूरें नेसलाइज्स किया जाने चाहिए कप पुरानी जो pension scheme करमचारियों की उसे राष्ट रिष्ट पर लागू किया जैना चाहिए अब नहीं कमिशन बनेगा जी बतमयजी सेवंته कमिशन के साथ करमचारियों की पगार आज की महगाई और दूसरी चीज़ों को ध्यान में रखके नहीं से निर्धारिक ती जानी चाहिए और यह मांग पत्र है एक तरह से जो अगले चार जून के बाद सरकार को लागू करता है जो सरकार दोड़ के हर चीज लागू करने मिस्वास करती है हम देखना चाहते हैं इनमें से वह किस चीज में सबसे पहले हाट डालती है अधिस साथ पहली दो चीज़े हैं जिन पर के मैं तुरंट एक्सन चाहता हूं जो भी सरकार हो किसानों की मांगे तुरंट हल की जाएं और नए नागरिता कानून को तुरंट वापस लिया जाएं और भेरुजगारी को दूर करने के लिए तुरंट नोटिफिक्शन कदम उठाए जाएं यह पहली सरकार आते ही सपत लेते ही यह कदम उठाएं अगर सरकार कदम नहीं उठाती तो मेरी आप सब लोगों से अपील है कि आप सबकों पर उत्रे मेरी विमिन में राजनितिक संग्षनों से अपील है क्योंकि यह एक समस्या है हम यह मान के चल रहे हैं लोग अरे लोग इतने नशे में हैं कि अग्रिट पोल आ गया और नरेंद मोदी जीत रहे हैं वो किसी मुद्देव बात नहीं करना चाहते वो किसी समस्या के उपर इलेक्शन कमिशन के नाकामियों पर ध्यान ही नहीं देना चाहते कि इलेक्शन हैं कि जो लोग करमचारी मारे गए उनके प्रत्यक करमचारी को ददस करोर रुप्या मुआपज़ा दिया जाना चाहिए और उनके परवार के ग्यक्ति को नौक्षरी दी जानी चाहिए मैं उम्मीद कर रहा था कि आज इलेक्शन कमिशन इस बारे में कुछ बोलेंगे कल कुछ बोलेंगे लेकिंगे वो दोनों दिन कुछ नहीं बोले आशर्च की बात है सरकारी करमचारी जूटी पर जाते समय घर्मी की बज़े से मर गए इसल कमिशन की यह अच्छा में है हम मांद करते हैं कि प्रतेक करमचारी को जो के मारा गया है गर्मी में जूटी के दरां उसको तुरंट दस कवर रुपय साहिता राश्री के तौर पर जारी के जाए और उसके एक परवार के सदश्च को नोक्री दी जाए हम लोगतंतर के लिए का कि गल्पी है कि उन्हों गर्मी में इलेक्शन नहीं कराने चाहिए थे कि इलेक्शन कमिशनर के स्ट्रेट्मेंट से सिर्फ एक चीश लगती है कि ऐसा लगता है कि वो सुट्जर में रहते थे हैं वो अचानक हिंदुस्तान आए हैं वो हिंदुस्तान में रहते रहे हैं हिंदुस्तान में पैदा हुए उन्हें मालों में गर्मी का पढ़ती है कि जानवू के गर्मी में चुनके गए जिससे कि कम से कम लोग पाटिसमेट कर सकें। इसके बावजूत जन्ता ने कश्ट उठाके पाटिसमेट किया और बेश्मार तक्लीप उठाई। उसमें परमचारी मारे गए उसमें नागलिक भी मारे गए। हम मान करते हैं कि जो एलेक्षन की क्यूटी में काम करते हैं जिनको गर्मी लगी लूगी और उसके वैसको मर गए। कि इलेक्शन कमिशन अपनी अमानुवी प्रकृती से भार निक्रिंट कमिशनर को गर्मी में ड्यूटी देने जानी होती है वो एयर कंडिशन्स में बैए देश के लिए करमचारी मुल्लिवाना यह अपने फर्च करो यह तीनों इलेक्शन कमिशनर हार्ड अटक होकर मर जाते सरकार कितना इनका ताम जान खड़ा करती इनकी मौत पर करमचारी मर गए एक इलेक्शन ड्यूटी करते हुए गर्मी से मर गए प्रधानमत्री ने शोग व्यक्तक नहीं किया इलेक्शन कमिशनर ने कोई साहिता के लिए कदम नहीं उठाए और हम लोगत्तर की रक्षा के ल रहे हैं फूजा कर रहे हैं बेवेका नंद के इस्टैचू के पास जा रहे हैं लोगतंत्र के लिए सहीद हुए हैं यह लोग जिनके बारे बात की जानी चाहिए उनको तुरंट मापजा दिये जाना चाहिए और यह एक बहुत सीरियस मसला है अनफॉशनेट्टी यह अभी भी राजनितिक दल जितने भी राजनितिक दल है किसी ने भी यह बात नहीं उठाई है किसी भी हमारे यूट्यूवर या मीडिया के संपादक में भी यह बात अपने अखपार में नहीं उठाई है कि जो करमचारी ऑन ड्यूटी थे वे जो लू से मर यह उनके परवार के को नौकरी दी जाए मर गए तो मर गए इतना केज्वली न कोई मुख्यमंत्री दुख्य कर रहा है ना कि नागरिक्टी और कि जोकि आपका एक तरह से वह तब से महत्रूर्ण एलीमेंट्ट मेंट्र करने का कि उसकी इतने आवेलना नहीं इस ये जो अमानवीता है यह अमानवीता रिफ्लेक्क कर रही है उस सिष्टम की जिस इस सिष्टम पर इलक्षम कमिशनर ब से अपीर करता हूं कि आप सब लोग इस मस्मेश पर सोगें और बात करें चार जून लोक तंतर के पुनर जन्म की तारीख है तो बेल्ट पेपर से जम लेगा या बेल्ट पेपर के बाहर सब्कों पर जन्म लेगा लेकिन वो जन्म लेगा अल्यडी हिंदुस्तान के मजदूर करमचारियों ने लोग तंतर के लिए कि जिम्मेदारी बंतियाक उनकी उस कुरवानी को हम देकार ना जाने हैं जो चुनाओं में काम करते हुए करमचारी गर्मी से मरे हैं और ड्यूट रुपे की मानवी साहता प्रदान की जानी चाहिए कि मौपार एलेक्सर कमिशनर कमिशनर दुख का एजहार करें पंडूलेस मेसेज भेजा उनके घार डीम को भेजा उनके घार यह जो ड्राइंग रूम पर्टिक्स और ड्राइंग रूम में वही नरेटिव जिसों को पीम बोलते हैं उसी की नकल करना यह अच्छा नहीं लगता कि मैं आप सब लोगों से कहना चाहता हूं कि आप करें पर वोटों के सब धाम लीगों कि आपको पसंद आया होगा इस वीडियो को जाल से अधर शेयर करें लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपकी राय क्या है और अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल में तक सब्सक्राइब नहीं किया है तुर्ण इसको सब्सक्राइब कर लिए और बैल आइकन भी दब को सब्सक्राइब लेक्शन पॉक्सिर और अगर अपने अवारा फेसबूक फेश फोर्व मिलेखिया है अध्यूप का यह तक सब्सक्राइब कर दोलें तर दिस पारके छोली को पूलतारी